युवकल्याण एवं मुच्छिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने पूर्व की बीजोपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि पहले शिवराद सरकार में अधिकारी सरकार चलाते थे पर अब मुख्य मंत्री सरकार चला रहे हैं उन्होंने नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगव पर भी पलटवार करते हुए बयान दिये हैं देखिए ये खास रपोर्ट जीतू पटवारी अब सरकार के मंत्री के रूप में विपक्ष में बैठी भाजबा के खिलाफ जमकर बेबा की दिखा रहे हैं जी हां विधानसबा सदन में खेल यूवा कल्यान एवं मुच्शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने पिछली बीज़िपी सरकार को निशाने पर लेते हुए कहा की पहले 5 से 6 अधिकारी मुख्यमंत्री को टिफिन दे देते थे और भ्रमण पर भेज देते थे और खुद सरकार चलाते थे पहले अधिकारी सरकार चलाते थे अब मुख्यमंत्री सरकार चला रहे हैं अव्यवस्था जहां हुई वहां अधिक से काम किया कि भारत देश में दूसरा उधारण देखने को नहीं मिलता है कमल लाज जी इस पश्ट रूप से कहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री बना हूँ जनता ने बनाया है मेरा धर्म जो है जो मैंने वच्चन पत्र में का वो पूर्ण करने का उसके लिए दिन रात मेहनत करके सुबे 9 बजे आफिस पोचते हैं 11 बजे आफिस से निकलते हैं पहले एक समय था जब मुख्यमंत्री को कुछ 5 6 अधिकारी टीपिन देते थे और टीपिन दे के भ्रह्मन पे भेज देते थे और खुच सरकार चलाते थे पहले 15 साल बाद मुख्यमंत्री सरकार चला रहा है पहले अधिकारी सरकार चलाते थे, आप देखो आव वेवस्था हैं जाँ दिखी, वहाँ कलेक्टर के टरांसपर हुए, आव वेवस्था जाँ दिखी, वहाँ पुलिस अधिकारी इधर उदर हुए, वेवस्था बनाने के लिए ती द्रड़ता से कोई नीड़े लेना मैं सम वही मंत्री पत्वारी ने तबादलों पर नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव द्वारा पैसे लेने के लगाय जा रहे आरोपों को लेकर पलटवार करते हुए कहा कि अगर कोई संग्यान में आया है तो पकड़ कर हमारे पास लाएं उचे शिक्षा मंत्री ने भार्गव को नसीहत देते हुए कहाया है कि ऐसी बाते करकर लोगों को भ्रमितना करें और अपने पद की गरिमा रखें गोपाल भार्गव जी के पास जो डिपार्टमेंट था उसके भी कागच आये हैं मेरे पास रही बात एसा कोई उनको संग्यान में आया हो तो वो भी विपक्ष के जनप्रति निदी है उसको लाए पकड़े हमें करें ऐसे लोगों को एसी बात करके लोगों को भ्रमित नही कुल मिलाकर 15 सालों बाद विधान सभा की तस्वीरे बदली हुई है जो नेता अब तक विपक्ष के रूप में मैदान संभालते थे वो अब सरकार में रहकर जवाब दे रहे हैं ब्यूरो रिपोर्ट MP News भोपाल